हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में बांकेलाल सीरीज की अगली कॉमिक्स Ghudlok Ka Khazana। Sanjay Gupta पेश करते हैं Ghudlok Ka Khazana। हास्य सम्राट बांकेलाल का हास्य कॉमिक, हास्य सलाहकार संजय गुप्ता, विवेक मोहन, चित्रांकन बेदी, कहानी तरुण कुमार वाई, संपादन मनीष गुप्ता। बांकेलाल को एक दिन एक ऋषि तुक्काचार्य ने बताया कि वत्स बांकेलाल, अगर तू कल प्रातः ढीठ नदी में स्नान करे तो तुझे खजाना मिलने का योग है। <laughs> खजाना? बांकेलाल जा पहुंचा ढीठ नदी में स्नान करने। छपाक! खजाना देखने के लिए मेरी आंखें तरस रही हैं। <laughs> तभी अरे ये क्या, मैं तो भंवर में फंस गया। बचाओ, कोई है? उस कमबख्त ऋषि तुक्काचार्य की बातों में आकर मैं क्यों ढीठ नदी में कूद पड़ा? ये भंवर तो मुझे पाताल में खींचे ले जा रही है। खजाने के लालच में मारा गया तू बेटे बांकेलाल। बांकेलाल एक स्थान पर आकर गिरा। अरे ये क्या, ये कैसी जगह है? यहाँ पानी में मेरा दम भी नहीं घुट रहा, मैं आराम से सांस ले पा रहा हूँ और बोल भी पा रहा हूँ। ही, पर ये दोनों कौन है और ये जल महल किसका है? घुड़लोक का खजाना खतरे में है, जल रक्षक जलोटा। अरे ये दोनों किसी खजाने की ही बात कर रहे हैं। पिछले एक हजार वर्षों से हम दोनों घुड़लोक के खजाने की रक्षा में तैनात हैं और ये खजाना इस जल महल के तीन दरवाजों के पार एक रथ पर रखा है। रथ से जूता है आलीशान, रथ से जुता है आलीशान घोड़ा अश्व दुलत्ती। खजाने को यह वरदान है कि जब तक दुलत्ती रथ से जुता रहेगा तब तक उसे कोई हाथ नहीं लगा सकता। लेकिन शायद खड़े खड़े तंग होकर अश्व दुलत्ती कल रात्रि मछली वेश में रथ छोड़कर फरार हो गया है। अब अगर कोई रथ से जुत गया तो वो खजाना उसका हो जाएगा, लेकिन फिर रथ से जुतने वाला व्यक्ति भी तो अश्व बन जाएगा, यानी घोड़ा। वो तो तब ठीक भी हो जाएगा जब अश्व दुलत्ती उसके सामने पड़ जाएगा। असली चिंता तो खजाने की है। खजाना उस सूरत में अश्व दुलत्ती को नहीं मिलेगा। तुम बेकार ही चिंता कर रहे हो। खजाने तक पहुंचना आसान नहीं। उस तक पहुंचने के लिए तीन द्वार पार करने होते हैं। प्रत्येक द्वार पर एक शक्तिशाली रक्षक तैनात है और फिर प्रत्येक द्वार को अलग अलग व्यक्ति ही खोल सकता है। मुझे उम्मीद है कि अश्व दुलत्ती घूम फिर कर थोड़े ही दिनों में वापस आ जाएगा, फिर सब ठीक ठाक हो जाएगा। फिर हम दोनों भी तो हैं। <laughs> परंतु हम दोनों किसी को महल में जाने से रोक नहीं सकते। अगर कोई हमें नमस्कार कह दे तो हमें उसे भीतर जाने का मार्ग देना ही पड़ेगा। <laughs> यह सब सुनते ही बांकेलाल तो खुशी से नाची पड़ा। वो मारा पापड़ वाले को। ऋषि तुक्काचार्य का घास सत्य हो गया, मुझे खजाने का पता लग गया। चल बेटा बांकेलाल, खजाने से लदे रथ से जुट जा, उसके बाद सारा खजाना तेरा। <laughs> मगर अचानक कुछ सोचकर बांकेलाल ठिठक कर रुक गया। बांकेलाल, मूर्ख, ये तू क्या कर रहा है? खजाने के द्वार तो तू खुलवा लेगा, परंतु अगर तू रथ से जुत गया तो तू फौरन घोड़ा बन जाएगा, फिर खजाना तेरे किस काम आएगा? अगर किसी तरह मैं मुच्छड़ को रथ से जुतवा दूं तो घोड़ा बनेगा मुच्छड़, मुच्छड़ घोड़ा राज सिंहासन पर बैठ नहीं पाएगा, तब विशालगढ़ का राजा बनूंगा मैं और रथ का सारा खजाना भी मेरे ही काम आएगा। <laughs> वो मारा पापड़ वाले को, अब बनी बात। <laughs> चल बेटा बाके, वापस विशालगढ़। <laughs> बाके लाल ढीठ नदी से बाहर निकला। जल महल तक पहुँचने का रास्ता मैंने देख लिया है। अब मोटे को यहाँ लेकर आता हूँ। <laughs> इधर विशालगढ़ में प्रवेश कर चुका था एक भयानक संकट। हे हे हे, मेरा नाम है नकेलची। मुझे लोगों की नाक में नकेल डालने में बड़ा मज़ा आता है। हे हे, चल मेरी नकेल, अपना काम शुरू कर। भागो! नकेलची ने पलक झपकते ही कल लोगों की नाक में नकेल डाल दी। हे हे, अब तुम मेरे घोड़े बन गए हो। <laughs> तुम्हारी नकेल मेरे हाथों में <laughs> होड़प्पा दी क्यों होगा? घबराओ नहीं, शहर का एक चक्कर लगवा कर मैं तुम्हें छोड़ दूँगा। मुझे एक हज़ार एक लोगों की नकेल, नाक में नकेल डालनी है। उसी समय महल में बाकेलाल भी अपना पासा फेंक चुका था। महाराज, उस रथ से कोई राजा ही जुट सकता है, यानी केवल आप ही रथ को जल महल से बाहर ला सकते हैं। महाराज, उस खजाने में मैंने कई द्वार भी देखे हैं जो रानी जी पर, सॉरी, कई हार भी देखे हैं जो रानी जी पर खूब फबेंगे। महाराज, फिर तो जल्दी से खजाना लेने जाइए। किंतु बाकेलाल, उन तीन द्वारों को कौन कौन खोलेगा? ये मैं बताता हूँ। सबसे पहला द्वार खोलेगा सेनापति। मैं मैं? हाँ, दूसरा द्वार खोलेगा बाकेलाल। ठीक है। और तीसरा द्वार खोलेंगे खुद महाराज, क्योंकि रथ से जुतकर खजाना उन्हें ही लाना है। मुझे मंजूर है। इस खजाने का उपयोग राज्य की भलाई के लिए किया जाएगा, इसलिए मैं खजाने से भरा रथ लेने ज़रूर जाऊँगा। परंतु वो महाराज, मैं कह रहा था कि ऐसे छोटे मोटे दरवाजों को खोलने का काम मुझे शोभा नहीं देता। क्या मेरे बदले कोई सैनिक नहीं जा सकता? नहीं, अब सब कुछ तय हो चुका है प्रबंध मंत्री, हमारे जाने की व्यवस्था करो। जो आज्ञा महाराज। न, जल्द ही एक रथ पर सवार होकर तीनों ढीठ नदी के पास उसी स्थान पर पहुँचे। महाराज, यही है वो स्थान। नदी में दिखती उस नुकीली चट्टान के बाद डुबकी लगानी होगी। उस चट्टान की जड़ में पहुँचते ही जल महल दिखने लगेगा। परंतु पहला दरवाज़ा खोलने तो सेनापति को जाना है। सेनापति जाओ। ज, जाता हूँ महाराज। सेनापति नदी में कूद गया। छपाक! जल महल के द्वार पर खड़े पहरेदारों को नमस्कार कहना मत भूलना। नहीं भूलूँगा। बाकेलाल, जब तक सेनापति पहला दरवाज़ा खोलकर वापस लौटेगा तब तक हम यहाँ क्या करेंगे? यहाँ पर खट्टी मीठी अमिया लगी हुई है महाराज, आइए तब तक अमिया खाते हैं। सेनापति जल महल के द्वार तक निर्विघ्न जा पहुंचा और नमस्कार। अरे इसने तो हमें नमस्कार कर दिया, अब तो द्वार खोलना ही पड़ेगा। जाओ, मगर ध्यान रहे, भीतर प्रवेश करते ही तुम्हारा सामना उठक से होगा। तुम उसे परास्त किए बिना वापस नहीं लौट सकते। बेटे सेनापति, जल्दी से तलवार कसकर पकड़ ले। जैसे ही सेनापति इस ओर आया, द्वार बंद हो गया। खटाक! उठक कहीं नजर नहीं आ रहा, द्वार भी बंद हो गया है, जो अब तभी खुलेगा जब मैं उठक को परास्त कर दूंगा। तो और तभी आ, मेरा कान किसने पकड़ लिया? तू मुझे ही तो ढूंढ रहा था। मेरा नाम ही उठक है। चल अब जल्दी से कान पकड़कर सौ उठक बैठक लगा, वरना ये त्रिशूल तेरी छाती में घोंप दूंगा। पहले मुझे वो दरवाज़ा खोलने दो। जो भी उस दरवाजे को खोलने यहाँ आता है उसे सौ उठक बैठक लगाने पड़ती हैं। अगर मैंने उठक बैठक लगा ली तो? अगर मैं तेरी उठक बैठकों से प्रसन्न हो गया तो मैं तुझे छोड़ भी सकता हूँ। <laughs> तो फिर ठीक है, मैं उठक बैठके लगाता हूँ। <laughs> इसे नाराज़ करना ठीक नहीं होगा, वरना ये अभी त्रिशूल घोंप देगा। एक, शाबाश, जल्दी कर, तब तक मैं अपने त्रिशूल की धार तेज धार तेज कर लूँ। <laughs> दस, ग्यारह, बीस, चालीस, मर गया। मैं तो टांगे जवाब दे रही हैं, पर सौ उठक बैठकें तो पूरी करनी होंगी। पचास। तेरी पचास उठक बैठक पूरी हो गई और मेरे त्रिशूल की धार भी पैनी होती जा रही है। साठ, इकसठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे और पूरे सौ। अब तो मुझसे प्रसन्न हो गए होगे, मुझे दरवाज़ा खोलने दो। दरअसल मैं नहीं, मैं किसी पर प्रसन्न ही नहीं होता, पर उठक बैठक शुरू करने से पहले ऐसा कहना पड़ता है, वरना कोई उठक बैठक लगाएगा ही नहीं। जबकि इस त्रिशूल का वार उसी व्यक्ति पर किया जा सकता है जिसने सौ उठक बैठक लगा ली हो। अगर तू सौ उठक बैठकें ना लगाता तो मैं तुझ पर वार नहीं कर सकता था, पर अब तू मेरे त्रिशूल के प्रहार से नहीं बचेगा। <laughs> यह त्रिशूल मेरी जान लेने आ रहा है, मुझे उठकर भागना ही पड़ेगा। भाग सेनापति, वरना आज गया तू जान से। <laughs> ये त्रिशूल जब चलता है तो एक जान लेकर ही दम लेता है। देख बे सेनापति, धीरे भागियो, मैं कछुआ देवता का त्रिशूल हूँ, ज़्यादा तेज नहीं भाग सकता। तू तेज भागेगा तो मैं तुझे मारूंगा कैसे? सेनापति ने बचने के लिए उस मूर्ति के पीछे छलांग लगा दी। इसने तो मूर्ति को चीर डाला। ऐसे ही ये मुझे भी चीर डालेगा। मुझे पहला दरवाज़ा खोलने के लिए नहीं आना चाहिए था, बल्कि दूसरा दरवाज़ा खोलने के लिए आना चाहिए था। धीरे धीरे नहीं भाग सकता क्या? कड़ाक! मैं बचने के लिए पत्थर की जिस मूर्ति के पीछे छलांग लगाता हूँ, ये त्रिशूल उसे तोड़कर फिर मेरे पीछे लग जाता है। मुझे उठक ही इससे बचा सकता है। उठक जी, मुझे इससे बचा लो। खचाक! आ, ये क्या, मेरा ही जूता मेरे सिर पड़ गया। वो मारा। त्रिशूल को एक जान लेनी थी, सो उसने ले ली। उठक मारा गया। त्रिशूल उसकी छाती में ही धंसा है, यानी अब कोई खतरा नहीं। <laughs> और ये रहा प्रथम द्वार, जिसे अब मैं आराम से खोल सकता हूँ। <laughs> खुल गया द्वार। अब जल्दी से चलो वापस, कहीं कोई और मुसीबत ना आ जाए। सेनापति ढीठ नदी में से बाहर निकला। महाराज, मैंने प्रथम द्वार खोल दिया। सेनापति आ गया? ये तो बड़ी जल्दी आ गया, इसका मतलब अब मेरी बारी आ गई। बाकी जल्दी जाओ, दूसरा द्वार खोल कर ही लौटना। बिना द्वार खोले तो ये लौट ही नहीं सकता। <laughs> बाकी तैरता हुआ जल महल के सामने खड़े राक्षसों के पास पहुंचा। भाइयों नमस्कार। <laughs> नमस्कार। जाओ अंदर जाओ। प्रथम द्वार खुला है, दूसरा द्वार दूसरा खोलने से पहले ध्यान रखना कि श्वेत नाग को परास्त किए बिना तुम वह द्वार नहीं खोल पाओगे। बांकेलाल सेनापति द्वारा पहले से ही खोले गए द्वार को भी पार करके दूसरे द्वार के सामने आ पहुंचा। यही द्वार मुझे खोलना है। हाँ, लेकिन तब जब मुझसे बचेगा। <laughs> खच। ओह, ये श्वेतनाग है। श्वेतनाग भैया, आधा खजाना मैं तुझे दे दूंगा, मुझे दूसरा द्वार खोलने दे। हा हा हा, मूर्ख, मैं खजाने का रक्षक हूँ। कट। मेरा काम खजाने की रक्षा करना है, तू मेरी दाढ़ी के बालों की ताकत को नहीं जानता। अगर ये तुझसे छू गया तो तू पाँच सौ साल का बूढ़ा हो जाएगा। पाँच सौ साल का बूढ़ा?
बाकेलाल ने झपट कर वह थाल उठाया और बाल के उस शक्तिशाली प्रहार को देखा। टनाक! बाप रे, ये बाल है या बाण? हाँ, तूने एक बार बचा लिया तो क्या हुआ? मेरी दाढ़ी बालों से भरी है। ये तोड़ा मैंने दूसरा बाल। हाँ, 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 कच! श्वेतनाग ने दूसरा बाल भी बाकेलाल पर फेंक मारा। मैं तेरे इस बाल की भी दिशा परिवर्तित कर दूंगा। परास्त होकर नीचे गिरने के साथ ही वह बाल भी, सॉरी, बाकेलाल उस बाल से भी बच गया। परास्त होकर नीचे गिरने के साथ ही वह बाल भी पहले वाले बाल से जुड़ गया। यह रहस्य बाकेलाल ना देख सका था। अगर ये मानव हमारे प्रहारों से ना मरा तो हम सब जुड़कर एक शस्त्र बन जाएंगे। <laughs> बाकेलाल बाकेलाल को बचना था श्वेतनाग के फेंके तीसरे बाल से। कहीं से कोई मशाल मिल जाए तो इस कमबख्त की दाढ़ी जला डालूं, ताकि ना रहेगा बांस और ना बजेगी बांसुरी। कब तक बचेगा तू मेरी दाढ़ी के बालों से? <laughs> जब मौत सिर पर हो तो बचने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। एक एक बाल से कुछ नहीं हो रहा, अब पूरा गुच्छा ही तोड़कर फेंकता हूँ। बाकेलाल ने तकिए अड़ाकर सभी बालों के प्रहार रोक लिए। खच खच खच। आखिर कब तक बचेगा तू बेटे बाकेलाल? कहीं कोई बात तुझसे छू गया तो नहीं। इस बार तकिए से छूटकर नीचे गिरते बालों को बाकेलाल ने भी देखा। ओह, ये सभी बाल नीचे गिरकर इकट्ठा हो गए और वहां एक शस्त्र का निर्माण हो रहा है। जबकि श्वेतनाग ने इस बार अपनी दाढ़ी की ओर हाथ बढ़ाया तो आए, ये क्या, दाढ़ी के सारे बाल खत्म हो गए। बच्चू श्वेतनाग, तेरी दाढ़ी से ही बना ये केशास्त्र, जिससे अब तू मेरे हाथों मरेगा। <laughs> नहीं! बाकेलाल ने केशास्त्र श्वेतनाग की छाती में घोंप दिया। खचाक! आ मरा, मेरी मृत्यु मेरी दाढ़ी के बालों से बने शस्त्र से ही होनी थी। वो मारा पापड़ वाले को। श्वेतनाग मारा गया। अब चलकर खजाने का दूसरा द्वार खोला जाए। <laughs> और ये खुला खजाने का दूसरा द्वार। फिर जल्द ही लो बाकेलाल भी आ गया। इसका मतलब खजाने का दूसरा द्वार भी खुल गया। अब बारी थी राजा विक्रम सिंह की। अच्छा बाकेलाल, मैं खजाने का रथ लेकर लौटता हूँ। हाँ, अगर रक्षक के हाथों बच गया तो रथ से जुतकर घोड़ा बनने से नहीं बचेगा। <laughs> राजा विक्रम सिंह जल महल के दोनों रक्षकों को नमस्कार करके तीसरे दरवाजे की ओर बढ़ा। ये तीसरा मानव अंदर आ गया है। अगर इसने तीसरा द्वार खोल लिया तो खजाना ज़रूर इसी का हो जाएगा और अश्व दलत्ती का कहीं पता नहीं है। राजा विक्रम सिंह दो द्वार पार करके तीसरे द्वार पर पहुंचा ही था कि ओह, ये इस तीसरे द्वार का रक्षक होगा। धप्पा! <laughs> ए मानव, मेरा नाम धप्पा है। अब तुझे मेरे साथ छुपन छुपाई खेलनी होगी। पहले तू छुपेगा, मैं तुझे ढूंढूंगा। अगर मैंने तुझे ढूंढ लिया तो तू चुपचाप अपना सिर मेरी तलवार पर रख देगा। लेकिन अगर तूने मुझे पीछे से आकर धप्पा कर दिया तो फिर मैं छिपूंगा और तू मुझे ढूंढेगा। फिर अगर तूने मुझे ढूंढ लिया तो मैं ये दरवाज़ा खोल दूंगा। लेकिन अगर मैंने तुझे धप्पा कर दिया तो तू अपना सिर मेरी तलवार पर रख देगा। बोल मंजूर? मंजूर है। तो फिर जा, छिप जा। मैं आग बंद करके दीवार की तरफ मुंह करके दस तक गिनती गिनता हूँ। एक, दो, तीन, मैं छुपने जाता हूँ। आ जाऊँ? अभी नहीं। आऊँ? आ जाओ। कहाँ छिप गया रे तू मोटे कद्दू? मैं पलंग के नीचे नहीं हूँ। <laughs> ओह, मैं तो पलंग के नीचे देखने ही वाला था। अच्छा हुआ जो तुमने मुझे बता दिया।
धप्पा। तूने मुझे धप्पा कर दिया, यानी तू पहले खेल में जीत गया। अब मैं छुपने जाता हूँ। मैं दस तक गिनतूँगा, गिनता हूँ। एक, दो, आऊँ, अभी नहीं, आऊँ, आ जाओ। ओह, राक्षस धप्पा के पाँव दिखाई पड़ रहे हैं। इसका मतलब धप्पा पर्दे के पीछे है। ढूंढ लिया। ओ, मैं दूसरी बार भी हार गया। अब मुझे खजाने का आखिरी और तीसरा द्वारा दरवाज़ा खोलना ही होगा। ओह, दरवाज़ा टूट गया, पर धप्पा को क्या हुआ? कड़ाक! आ, मेरी जान इस दरवाजे में थी जिसके टूटते मैं मर जाऊंगा। विक्रम सिंह अंदर पहुंचा। अरे वाह, ये रहा रथ में लदा बेशुमार खजाना। अब रथ जल महल से बाहर ले जाने के लिए मुझे रथ में जुतना होगा, और ऐसा करते ही ये ये क्या, मैं मैं तो घोड़ा बन गया। ने, अरे मैं तो हिनहिनाने भी लगा। अब तो बाकेलाल ही मुझे इस मुसीबत से बचा सकता है। रथ लेकर बाहर चलूं। फिर जैसे ही खजाने से राधा रथ लेकर विक्रम सिंह बाहर निकले, वो मारा पापड़ वाले को, खजाने का रथ आ गया। परंतु महाराज कहाँ हैं? ये घोड़ा ही तो महाराज हैं। क्या? पर तुम्हें कैसे पता चला? वो वो घोड़े की मूछें देखकर। हाँ सेनापति, मैं ही राजा विक्रम सिंह हूँ। मैं रथ से जुत्ते ही घोड़ा बन गया। होड़प्पा दी के होऊंगा बाकी लाल। महाराज, मैं आपको फिर से आदमी बनाने की कोई ना कोई रास्ता ढूंढ ही लूंगा। दोनों रथ पर सवार हो गए। सड़ाक! महाराज, बुरा ना मानिएगा, आपको हाँकने के लिए चाबुक तो लगाना ही पड़ेगा, वरना आप चलेंगे नहीं, क्योंकि इस वक्त आप घोड़े बने हुए हैं। चल मेरे घोड़े, टिक टिक। पूरे विशालगढ़ में जहां खजाना मिलने की प्रसन्नता थी, तो वहीं पर राजा विक्रम सिंह के घोड़ा बनने की खबर ने सबको उदास कर दिया था। कुछ भी कहो, महाराज घोड़ा बनकर जच रहे हैं। मूछों वाला घोड़ा मैंने अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखा। रानी स्वर्णलता को पता चला तो, आ महाराज ये क्या हो गया, अब आपको अस्तबल में रहना होगा, क्योंकि अपने कक्ष में घोड़े की लीद की गंध में बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी। खजाने को रथ से उतारकर राजकोष में भेज दिया गया। मुझे तो फिक्र राज सिंहासन की हो रही है, अब उस पर कौन बैठेगा? महाराज ही बैठेंगे और कौन बैठेगा? मेरा मतलब, जब तक महाराज ठीक नहीं हो जाते, महाराज इस रथ सहित राज दरबार में खड़े होकर दरबार की कार्रवाई करेंगे। सिंहासन हटा दो। कमबख्त महामंत्री, सिंहासन पर मुझे बैठने दे। दरबार की कार्रवाई आरंभ हुई थी कि महाराज नकेलची से हमारी रक्षा करें, वो सबकी नाक में नकेल डालता फिर रहा है। बाकेलाल, नकेलची को खत्म करने की जिम्मेवारी तुम्हारी। बाकेलाल नकेलची की तलाश में आगे बढ़ा। नकेलची का पता सही समय पर लगा। महाराज से बढ़िया घोड़ा उसे नकेल डालने के लिए कहाँ मिलेगा? किसी तरह उसे महाराज के पास ले आता हूँ, फिर वो महाराज की नाक में नकेल डालकर उन्हें हाँक कर यहाँ से ले जाएगा। हाँ हाँ। धड़ाक! आ! चल मेरी नकेल, इस छोटी मूछ और लंबी बोदी वाले की नाक में नकेल डाल। <laughs> ठहरो नकेलची, मैं तुम्हें नकेल डालने के लिए विशालगढ़ की सबसे बढ़िया नाक दे सकता हूँ। सबसे बढ़िया नाक? एक हज़ार एकवीं नाक वही होगी। ठीक है, मैंने तुझे छोड़ दिया, मुझे उस नाक के पास ले चल। <laughs> आओ मेरे साथ।
जल्द ही वो रही एक हज़ार एकवीं सबसे बढ़िया नाक। अरे बाकेलाल, ये क्या कर रहे हो? आए, ये ये तो घुड़लोक के खजाने का रथ है जिससे बचकर मैं भागा था। इसी से हमेशा के लिए छुटकारे के लिए ही मुझे एक हज़ार एक मानवों की नाक में नकेल डालनी थी। नकेलची के इतना कहते ही विक्रम सिंह अपने असली रूप में लौट आए। मैं ठीक हो गया। ही ही ही। आए, मोटा तो ठीक हो गया। दूसरे ही पल नकेलची घोड़े में बदलकर रथ से जा जुटा। अरे नकेलची घोड़ा बनकर रथ से जा जुड़ा, इसका मतलब नकेलची ही अश्वदुलत्ती है। उड़प्पा की हो। बाकेला, मैं ठीक हो गया। अगर मुझे पता होता कि नकेलची वो भगोड़ा घोड़ा अश्वदुलत्ती है तो मैं उसे कदापि यहाँ ना लाता। हाय फूटी किस्मत। बाकी दियो पुच्ची। अश्वदुलत्ती को अस्पताल अस्तबल में ले जाओ और खजाना मिलने की खुशी में जश्न का प्रबंध करो। <laughs> समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और बाक और मिलते हैं बाकेलाल सीरीज़ की अगली कॉमिक्स अप्सरा की आंखें में। तब तक के लिए धन्यवाद।